Digestive juice, digestive juice lacking enzyme but aiding digestion is. अभी हमने बात करी थी कि जो लिवर होता है वो बाइल जूस सिक्रीट करता है और बाइल के अंदर क्या नहीं होते, एंजाइम्स नहीं होते। तो ये एक ऐसा digestive juice है। हमारे पास digestive जूसेस होते कौन-कौन से हैं? Digestive जूसेस की यदि हम बात करें तो हमारे पास कौन-कौन से digestive जूसेस हैं, यहाँ पे मैं मेंशन कर देती हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास digestive जूसेस के नाम पे पहला है सलाइवा, जो सलाइवरी ग्लैंड से रिलीज होता है। सेकंड है हमारे पास गैस्ट्रिक जूस, जो स्टमक से रिलीज होता है, ठीक है। थर्ड है हमारे पास, अ, पेनक्रियाटिक जूस, जो पेनक्रिया से रिलीज होता है। थर्ड, फोर्थ है हमारे पास बाइल, जो लिवर से रिलीज होता है। एंड फिफ्थ है हमारे पास सकस एंटेरिकस, जो इंटेस्टाइन रिलीज करती है, इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स रिलीज करती है, ठीक है। ऐसे ये हमारे पास कितने जूसेस हो गए हैं, फाइव तरह के जूसेस हो गए हैं। इनमें से जो बाइल है इसके पास enzyme नहीं होता, बाइल के पास कोई enzyme नहीं होता, कोई digestive enzyme इसमें नहीं होता है, लेकिन फिर भी ये एड करता है, हेल्प करता है डाइजेशन में, है ना। डाइजेशन में कैसे हेल्प करता है ये, है ना, डाइजेशन में कैसे हेल्प करेगा, ये करता है इमल्सिफिकेशन। बाइल क्या करता है, इमल्सिफिकेशन करता है of fat, emulsification of fat करता है, ऑफ फैट। अब ये जो है इमल्सिफिकेशन करता कैसे है, इमल्सिफिकेशन होता क्या है, तो देखिए इमल्सिफिकेशन में क्या होता है, यदि हम बात करें तो फैट जो होता है, फैट वो बड़े-बड़े टुकड़ों के फॉर्म में होता है और हमारा जो बाइल है इसके अंदर हमारे पास बाइल सॉल्ट्स मिलते हैं। क्या मिलते हैं, बाइल सॉल्ट्स। तो ये जो हमारे बाइल सॉल्ट्स हैं ये फैट के बड़े-बड़े टुकड़ों को तोड़ देते हैं, बड़े-बड़े टुकड़ों को तोड़ देते हैं। जैसे कि मैं बात करूं, ये इस तरीके से इसे जुड़ेंगे, ठीक है, और इस फैट के बड़े टुकड़े को क्या करेंगे, छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देंगे। ये बाइल सॉल्ट बनाया है हमने और ये फैट का मॉलिक्यूल है, ये जो है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाएगा, ये फैट छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट गया। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर कोई बॉन्ड नहीं टूटा है, यहाँ पर कोई बॉन्ड नहीं टूटा है, तो इस प्रोसेस को आप डाइजेशन नहीं बोलते हो। ये जो प्रोसेस है इसको आप डाइजेशन नहीं बोलते हो, इस प्रोसेस को आप क्या बोल दोगे टीचर्स, इसको आप बोल दोगे इमल्सिफिकेशन। क्या बोल देंगे हम, इमल्सिफिकेशन।
ये हो जाएगा इमल्सिफिकेशन। कलर भर देंगे, कलर भरने से थोड़ा सा ये अच्छा हो जाएगा। ये हमारा fat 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 fat, ठीक है। इसके बाद दूसरा हम ये ले लेते हैं, ये हमारे bile salt, these are bile salt, ठीक है। तो हमने इस प्रोसेस को नाम क्या दिया, इमल्सिफिकेशन। और इमल्सिफिकेशन के इस प्रोसेस में, इमल्सिफिकेशन के इस प्रोसेस में बॉन्ड नहीं टूटते हैं, बॉन्ड नहीं टूटते, नो बॉन्ड ब्रेक्स, ठीक है। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, इसको आप मैकेनिकल ब्रेकडाउन बोलते हैं, यहाँ पे केमिकल ब्रेकडाउन नहीं हो रहा है। This process is called as emulsification, ठीक है। और इसमें कौन हेल्प करता है, हमारी बाइल हेल्प करता है, ठीक है। इसमें कौन हेल्प कर देता है, हमारी बाइल हेल्प करता है इमल्सिफिकेशन प्रोसेस में। और यही वो जूस है जिसके पास enzyme प्रेजेंट नहीं होता, या फिर हम बोल देते एब्सेंट होता है, यहाँ पर enzyme एब्सेंट होते हैं, ठीक। तो ये बात हो गई हमारे बाइल जूस की। हमारा आंसर यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा। और इसको यदि हम कैटेगरी दें तो ये क्वेश्चन जो है वो इजी कैटेगरी का हो जाएगा, इजी कैटेगरी का हो जाएगा, ठीक है।